अरे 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 कोई आग जलाओ भाई, दिल्ली तो स्विट्जरलैंड बनता जा रहा है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। दिल्ली में ठंड जो है वो हिमाचल और उत्तराखंड से ज़्यादा हो चुकी है। पहाड़ी इलाकों से ज़्यादा अब इंडस्ट्रियल एरिया ठंडा हो चुका है और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। कॉन्जिक्यूटिव दोस्तों पाँच दिनों से लगातार ठंड बढ़ते ही जा रही है। कुछ दिनों में ऐसा हो सकता है कि हमें यह भी देखने मिले कि लोग हिमाचल छोड़ के दिल्ली घूमने जा रहे हैं, वो भी सिर्फ ठंड के लिए। तो देखते हैं इस पूरी न्यूज़ के बारे में कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, आखिर इसका रीज़न क्या है कि क्यों यहाँ पे दिल्ली में इतनी ठंड पड़ रही है। लग रहा है कि किसी ने ऊपर मशीन लगा दी है बादलों में कि सबसे ज़्यादा ठंड जो है वो यहीं लगनी चाहिए। देखते हैं इसके बारे में, समझते हैं इसकी पूरी वीडियो को और ये देखेंगे कि आखिर इसके रीज़न होते क्या हैं, क्यों यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर एरिया में इतनी ठंड पड़ती है और फैक्टर कौन कौन से हैं जो कि इस बार अफेक्ट कर रहे हैं दिल्ली को। काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो बने रहिएगा वीडियो में एंड तक। और अगर कोई आपको डाउट होता है तो ये आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। कुछ भी स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अनअकैडमी की परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन चल रही है। आप लोग देख सकते हैं पिछले दो सालों से जो परफॉर्मेंस हमारी वो काबिल तारीफ है। साथ ही दोस्तों बारह जनवरी से आप लोगों के लिए आर्मी बैच चालू हो जाएगा जो कि प्रीलिम्स दो हज़ार चौबीस के लिए है। जीरो परसेंट की ई एम आई का फायदा उठाइए। साथ ही आप लोग के लिए यहाँ पे टेस्ट सीरीज भी लेके आ गई है, तो आप लोग इसका बेनिफिट भी ले सकते हैं। फ्री में इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी अवेलेबल है जिसका आपको डायरेक्टली बेनिफिट मिलेगा अपने एग्जामिनेशन में। और साथ ही आप लोगों के लिए यहाँ पे अनअकैडमी सेंटर भी है जो कि ओल्ड राजेंद्र नगर में खुल चुका है। और यहाँ के जो एडमिशन है नए वाले बैच के लिए जो कि फाउंडेशन बैच है, वो यहाँ पे आप लोग जाके एनरोल अभी कर सकते हैं। अब डिस्कस करते हैं, पर उससे पहले न्यूज़ बता दूं मैं। देखिए दोस्तों, बात ये चल रही है कि जो कोल्ड वेव है ये हमारी नेशनल कैपिटल के अंदर अब तक के सबसे जो भी रिकॉर्ड बने हैं वो सब तोड़ते हुए जा रही है। दिल्ली के अंदर दोस्तों मैं बता दूं आप लोग को, Shimla से भी कम टेम्परेचर है। ओके, ये बहुत बड़ी बात हमें पता लगती है। एक और बात कि जो minimum temperature दिल्ली का उसको ये क्रॉस करते हुए जा रहे हैं। और जो बड़े बड़े आप कह सकते हैं हिल स्टेशन है जैसे कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, जहां पे ठंड नॉर्मली भी ज़्यादा पड़ती है, उनसे भी कम हो चुकी है वहां का टेम्परेचर। देखिए I am D के हिसाब से जो दिल्ली है उसका जो minimum temperature है दोस्तों ये भी कम हो चुका है Shimla से भी, जहां का ten point three degree Celsius है। Manali में छः डिग्री, Kangra में eight point nine degree, Dehradun में six point five degree, Mussoorie में eleven point three, Nainital six, इस तरीके से आपको देखने को मिला है। लेकिन इस बार दोस्तों लगातार पाँच दिनों से जो दिल्ली का टेम्परेचर है ये बहुत ही कम होता हुआ जा रहा है। अब जो minimum temperature है हमारी नेशनल कैपिटल के अंदर ये बढ़ गया, मतलब जो minimum temperature ये बढ़ चुका है। ऐसा नहीं कि ज़्यादा आप कह सकते हैं टेम्परेचर में इंक्रीज हुआ है, टेम्परेचर कम हुआ है उस बात में इंक्रीज हुआ है, ये बात हमें पता लगी है। जो वेदर स्टेशन है लोधी रोड पे या फिर जो आया नगर है बेसिकली हो गया, रिज रिकॉर्ड हो गया, इन सब ने यहाँ पे मैं बता दूं आप लोग को minimum temperature three point six degree, three point two degree और थ्री पॉइंट थ्री डिग्री यहाँ पे नापा है, जो कि बहुत ही कम है। विजिबिलिटी दोस्तों पच्चीस मीटर से कम हो चुकी है पालम ऑब्जर्वेटरी के पास, जो कि आई जी आई एयरपोर्ट के पास है, यहाँ पे विजिबिलिटी बहुत ही कम हो चुकी है। जो फ्रीजिंग कोल्ड है दोस्तों वो दिल्ली गवर्नमेंट ने यहाँ पे आप कह सकते हैं इतना बढ़ चुका है कि जो विंटर वेकेशन है बच्चों के स्कूल के वो पंद्रह जनवरी तक बढ़ा दिए हैं।
नॉर्मली अगर हम लोग देखेंगे तो दिल्ली में जो ठंड है वो जनवरी ही में ही आती है, दिसंबर जनवरी आप कह सकते हैं इस दौरान, लेकिन इतनी कम इस बार पहली बार देखी गई है। अब क्यों है इतना ठंडा? देखिए मैं बताऊं आपको, यहाँ पे जो आप कह सकते हैं एक्सपर्ट्स हैं उनकी बात माने तो ये बहुत बड़ा आप कह सकते हैं जो एट्रीब्यूट है वो ये है कि जो इंटेंस कोल्ड है इनके अंदर काफी बड़ा गैप आ गया है दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को लेके। इसका मतलब ये बता दूं मैं, जो फ्रॉस्टी विंड्स हैं, ओके, जो कि आप कह सकते हैं माउंटेन वगैरह से आती है, ओके, उसको काफी टाइम अब हो चुका है, मतलब अब ये टाइम आ चुका है कि वो नीचे की तरफ जाएगी, ये आप मान लीजिए। साथ ही यहाँ पे जो आप कह सकते हैं वेदर एक्सपर्ट है उन्होंने बोला कि जो लॉन्ग कोल्ड वेव है इसका स्पेल दिल्ली के अंदर बढ़ चुका है क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा गैप आ गया है दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को लेके, ओके। और ये रीजन है जिसकी वजह से आप कह सकते हैं जो माउंटेन है उनके जो नॉर्थ वेस्टर्न विंड्स हैं वो बेसिकली नीचे आ रही हैं और वो नीचे आके यहाँ पे पूरे प्लेन्स में जो है वो रह रही हैं। ऐसा नहीं है कि पहले आती थी, पहले भी आती थी ठंड, इतनी ठंड पड़ी है पहले भी, लेकिन इतने टाइम तक इस बार पड़ी है। इस बार ज़्यादा टाइम तक वो आप कह सकते हैं जो हवाएं हैं वो रुक रही हैं बेसिकली प्लेन्स में, माउंटेन से नीचे होते हुए वो रुक रही हैं अब। तो जब भी यहाँ पे कोई भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होता है तो वेदर सिस्टम जो है दोस्तों वो वार्म हो जाता है फ्रॉम मिडिल ईस्ट, ओके, और उसी हिसाब से विंड का डायरेक्शन बढ़ता रहता है। लेकिन अब गैप आ चुका है, गैप आ गया है लगभग तीन से चार दिन का वेस्टर्न डिस्टर्बेंस को लेके, और यही जो गैप है दोस्तों ये आप कह सकते हैं जितना इंक्रीज होगा उतनी ज़्यादा ठंड वहां बढ़ेगी। जो सीनियर I am D के यहाँ पे मेट्रोलॉजिस्ट हैं उन्होंने कहा कि शॉर्ट टर्म रिलीफ मिल सकता है कुछ दिनों के लिए, ओके, लेकिन दोबारा से हमें ये आप कितने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस देखने को मिल सकते हैं। इतना खतरा बढ़ चुका है दोस्तों कि लगभग उनतीस ट्रेन को डिले कर दिया है, फॉगी वेदर है, दिखने में विजिबिलिटी कम है तो नहीं कर सकते ट्रेवल, और लगभग पंद्रह फ्लाइट्स को यहाँ पे डिले कर दिया है, कुछ को यहाँ पे डाइवर्ट कर दिया है क्योंकि बैड वेदर है इसलिए। सैटेलाइट इमेज ये बता रही है कि जो फॉग लेयर है ये एक्सटेंड होगी पंजाब तक, ओके, मतलब पंजाब से ऐसे निकलते हुए ये जा रही होंगी नॉर्थ वेस्ट रीजन में, हमारे राजस्थान से इस तरीके से निकलेगी, ओके। और यही आपको हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, यहाँ पे भी हमें ठंड अभी आगे आने कुछ दिनों में देखने को मिल सकती है। तो अगर अभी आपके यहाँ पे जो कंबल है वो नहीं निकले हैं तो आप लोग कंबल निकाल लीजिए और थोड़ा सा आप कह सकते हैं ध्यान रखिए अपना, नहीं तो ठंड ऐसी है दोस्तों कि एक बार पड़ गई तो दिक्कत दे देती है, आपकी पढ़ाई का बहुत नुकसान हो जाएगा। समझ में आया आपको कि आखिर क्यों यहाँ पे दिल्ली में इस बार ठंड ज्यादा पड़ रही है, ओके। तो शॉर्ट वीडियो थी पर इंपॉर्टेंट थी, बहुत इंटरेस्टिंग थी, मुझे भी काफी अच्छा लगा इस टॉपिक को कवर करते हुए। बताइएगा आपको कैसा लगा, और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक। आज की वीडियो के दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.